हेलो दोस्तों, आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Job Bhandar को और साथ ही दबाएं इस बेल आइकन को। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए एक बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्वास्थ्य विभाग भर्ती 2020 के बारे में, जो कि King George Hospital के अंतर्गत होने जा रही है। पोस्ट है staff nurse, lab technician and others, जिनके लिए दो सौ इक्यासी वैकेंसीज निकली है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर दो सौ इक्यासी वैकेंसियों पर भर्ती होने जा रही है और इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए कम से कम एजुकेशन में बारहवीं या डिग्री या डिप्लोमा पास होना ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने से पहले आपको जानना होगा कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना ज़रूरी है, आपको यहाँ पर कितनी सैलरी मिलने वाली है, सिलेक्शन आपका किस बेस पर होगा, आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो, जो कि ये कंप्लीट डिटेल्स आगे इस वीडियो में मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक। दोस्तों, ये आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसके द्वारा मैं आपको इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाए। ऑर्गेनाइजेशन है King George Hospital. जी हाँ दोस्तों, यह भर्ती King George Hospital के अंतर्गत होने जा रही है। जॉब लोकेशन है Visakhapatnam, Andhra Pradesh, but all India से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए यहाँ पर दो सौ इक्यासी वैकेंसी निकली है, जो कि पोस्ट वाइज इस प्रकार है। स्टाफ नर्स के लिए 269 वैकेंसी निकली है, लैब टेक्नीशियन के लिए पाँच वैकेंसीज निकली है, फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड के लिए चार वैकेंसीज निकली है, Receptionist-Clerk के लिए तीन वैकेंसीज निकली है, जो कि टोटल यहाँ पर दो सौ इक्यासी वैकेंसीज है। दोस्तों, अगर बात की जाए सैलरी की, तो सैलरी आपको पोस्ट वाइज मिलने वाली है, जो कि इस प्रकार है। स्टाफ नर्स के लिए चौंतीस हज़ार रुपये पर मंथ, लैब टेक्नीशियन के लिए अट्ठाईस हज़ार रुपये per month, pharmacist grade second के लिए अट्ठाईस हज़ार रुपये पर मंथ, Receptionist-Clerk के लिए बाईस हज़ार तीन सौ सतासी रुपये पर मंथ आपको सैलरी के रूप में मिलने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको सिलेक्शन कमेटी के बारे में भी डिटेल प्रोवाइड करा रखी है कि किसके द्वारा आपकी सिलेक्शन का चयन किया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर बता रखा है कि the selection of candidate shall be made by following committee. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर दी गई कमेटी के अनुसार ही आपका सिलेक्शन होगा। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। स्टाफ नर्स के लिए बारहवीं पास प्लस डिप्लोमा जनरल नर्सिंग या मिडवाइफरी के अंतर्गत होना ज़रूरी है, या फिर बीएससी और साथ ही साथ एमएससी आपके पास होना ज़रूरी है अगर आप स्टाफ नर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हो। और साथ ही साथ वैलिड अपडेटेड रिन्यूअल सर्टिफिकेट आपके पास रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। लैब टेक्नीशियन के लिए आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो कि कौन-कौन सी क्वालिफिकेशन आपके पास होना ज़रूरी है। फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड के लिए डी फार्मेसी या बी फार्मेसी या एम फार्मेसी, वो भी आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के अंतर्गत होना ज़रूरी है, या फिर Andhra Pradesh government recognised institute के अंतर्गत आपकी क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है। और साथ ही साथ आंध्र प्रदेश पैरामेडिकल काउंसिल रजिस्टर्ड आपके पास होना ज़रूरी है। रिसेप्शनिस्ट कम क्लर्क के लिए ग्रेजुएशन डिग्री होना ज़रूरी है और साथ ही साथ पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा आपके पास कंप्यूटर एप्लीकेशन के अंतर्गत होना ज़रूरी है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। आपका सिलेक्शन जो आपने क्वालिफाइंग, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन के अंतर्गत आपने मार्क्स प्राप्त किया है उसके आधार पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। दोस्तों सिलेक्शन के लिए 75% मार्क्स आपके पास होना ज़रूरी है। दोस्तों अब बढ़ते हैं आगे की ओर। यहाँ पर आपको बता रखा है कि अप्लाई करने के लिए क्या एज लिमिट होना ज़रूरी है। दोस्तों अप्लाई करने के लिए मैक्सिमम एज रखी गई है जो कि 42 साल रखी गई है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो मैक्सिमम एज 42 साल का होना ज़रूरी है और आपको यहाँ पर एज में छूट मिलने वाली है। एस सी, एस टी और बी सी कैटेगरी कैंडिडेट को 5 साल की, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट को 3 साल की एज में छूट मिलने वाली है, जबकि फिजिकल चैलेंज पर्सन को यहाँ पर 10 साल की छूट मिलने वाली है। दोस्तों अब बात आती है एप्लीकेशन फ़ी के बारे में कि अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर कितनी एप्लीकेशन फ़ी जमा करानी होगी। अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर 200 रुपये जमा कराने होंगे जो कि डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा जमा किए जा सकते हैं। दोस्तों अब बढ़ते हैं आगे की ओर। अब जान लेते हैं कि आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों आप इस भर्ती के लिए ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑफलाइन आवेदन करने के लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना होगा जो कि Official Website से डाउनलोड किया जा सकता है। Official Website है W W W dot K G S Visakhapatnam dot O R G. इसी Official Website के द्वारा आप इस एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद आपको application form complete, completely fill up कर लेना है। कम्प्लीटली फिलअप करने के बाद आपको इसके साथ में रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं जो कि आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा रखा है कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करने हैं। दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म के साथ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट अटैच करने के बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देना है ऑफिशियल एड्रेस पर। और एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के लिए लास्ट डेट है 3/8/2020। यहाँ दोस्तों आप इस भर्ती के लिए 3/8/2020 तक ही अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों एक नज़र इसकी इम्पोर्टेंट डेट के बारे में भी जान लेते हैं।
यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन जारी किया गया था पच्चीस सात दो हज़ार बीस को। अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट रखी गई है तीन आठ दो हज़ार बीस। सिक्योरिटी ऑफ एप्लीकेशन के लिए डेट रखी गई है सत्रह आठ दो हज़ार बीस। प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आपकी पब्लिश होने वाली है इक्कीस आठ दो हज़ार बीस से चौबीस आठ दो हज़ार बीस तक। फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी सिलेक्शन लिस्ट जो कि आपकी छपने वाली है अट्ठाईस आठ दो हज़ार बीस तक। जी हाँ दोस्तों, अट्ठाईस आठ दो हज़ार बीस को आपकी सिलेक्शन लिस्ट छप जाएगी। दोस्तों, verification of original certificate and issue of appointment के लिए डेट रखी गई है एक नौ दो हज़ार बीस। दोस्तों, ये थी इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी। अगर आपको अब और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। वहाँ से आप नोटिफिकेशन पीडीएफ डाउनलोड करके इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकते हो और फिर अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हो। दोस्तों, I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आने वाले हैं।